चैंपियन ट्रॉफी का तो पता लग ही गया होगा तुम लोगों को क्या होगा क्या नहीं होगा, वो कल वाला वीडियो देख लेना, मेरे से बात भी मत करना। अब लेकिन एक बात बोल देता हूं, gautam gambhir आ गया, अब मेरी जो क्या बोलते हैं उसको, आ, हाँ, मे, मे, मेरे को ऐसा लग रहा है मेरा राइट हैंड आ गया है। अब पाकिस्तान को लेके जो स्टैंड है ना, मुझे ऐसा लग रहा है उसमें थोड़ा सा ना वो आ गया है, क्या बोलते हैं, आ, अरे थोड़ा सा उसमें आ, आ, वो कहते हैं ना, थोड़ा सा जस्टिफाई हो जाता है, थोड़ा वजन आ जाता है उस बात में, तो वो मेरे को लग रहा है अब। अब बुलाओ जरा तुम पाकिस्तान में, अब तो gautam gambhir ही नहीं जाएगा। गौत, एक और बात बता दूं मैं यहां पे सब भाइयों को एक और बात बता देता हूं, gautam gambhir absolutely full power के साथ कोच बना है भाई, पूरी पावर के साथ कोच बना है, वो किसी का पिट्ठू बन के नहीं रह सकता है। देखो gautam gambhir के जो फायदे हैं वो सुन लो पहले तो, एग्री और डिसएग्री लिखते रहना एक एक पॉइंट पे। सबसे पहला उसका, कुछ उसके वो भी हैं, नुकसान भी हैं, वो भी बताऊंगा। कुछ फायदे ये हैं gautam gambhir के भाई, एक तो बहुत तगड़ा सच्चा देशभक्त है भाई, बहुत तगड़ा देशभक्त है भाई, बहुत ही तगड़ा देशभक्त, मतलब उतना तगड़ा देशभक्त है, पैसा वैसा मैटर ही नहीं करता जब देश की बात आती है। अगर पैसा मैटर करता होता आईपीएल ना छोड़ता। आईपीएल में वो कम से कम 5 से 7 साल कहीं नहीं जाने वाला था शाहरुख खान के वहां से। हमने भी हाल फिलहाल में बहुत बहुत बड़े बड़े प्लेयरों को सुना है आईपीएल से ये कहते हुए कि नहीं नहीं मैं इंटरेस्टेड नहीं हूं कोचिंग में, मैं इंटरेस्टेड नहीं हूं बॉलिंग कोच में, bowling, as, as bowling coach, मैं इंटरेस्टेड नहीं हूं फला में। gautam gambhir को एक बार ऑफर हुआ, भाई साहब देख लो, चला गया। तो सच्चा तगड़ा देशभक्त है ये बात। दूसरा, हरामजादगी नहीं चलने देगा ये। कोई भी अगर फुद्दू बनाने की कोशिश करता है, समझ रहे हो, कोई भी फुद्दू बनाने की कोशिश अगर करेगा ना कि मेरा तो जी 15 मिनट में पीठ दर्द हो जाता है या मेरा ये हो गया, एग्जाम्पल दे रहा हूं, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। और श्रेयस अय्यर के फैंस बहुत खुश हैं कि हमारा बंदा, हमारा बंदा वापस आएगा ऐसा करके। तो भाई ये वो वाली हरामजादगी नहीं चलने देगा। बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट टीचर है ये, झुक के रहना पड़ेगा गौती के आगे, झुक के। ये बात ध्यान से सुन लेना सारे भाई लोग। और एक और चीज, gautam gambhir जो करेगा भाई लोगों, देखो कोच अच्छा है बुरा है वो तो उसके आखिरी जब वो मैच खेल रहा होगा ना एज कोच, अपना मैच जब मतलब बैठा होगा बाहर और वो जब जा रहा होगा तब बता सकते हो कि अच्छा था कि बुरा था। देखो इंडिया में आप किसी को कोच बनाओ या ना बनाओ, इंडिया सेमीफाइनल फाइनल तो खेल ही लेगी, वहां जीत के ट्रॉफी लाएगी कि नहीं लाएगी भाई फिर नाम होता है कोच का। और कोच को यहां पे किसी को बैटिंग नहीं सिखानी भाई, gautam gambhir कोई बैटिंग थोड़ा ना सिखाएगा रोहित शर्मा को, छक्के मारना थोड़ा ना सिखाएगा, या विराट कोहली को बैटिंग करना, विराट कोहली को सेंचुरी मारना थोड़ी सिखाएगा।
लेकिन टीम का कॉम्बिनेशन क्या होगा, हम हमेशा कॉम्बिनेशन से हारते हैं, ये बात याद रखना। हम हमेशा अपनी ग्यारह से हारते हैं। डब्ल्यूटीसी फाइनल देख लो पिछला, हम मतलब मैंने इतने बड़े बड़े प्लेयरों को टॉस पे ये कहते हुए सुना कि अच्छी प्लेइंग इलेवन अच्छी, दो घंटे के बाद धूप निकल गई, सारे रोहित शर्मा को गालियां निकाल रहे थे, कह रहे ये क्या ग्यारह खिलाई है इसने। तो भाई gautam gambhir वो है जो एक परफेक्ट कॉम्बिनेशन के साथ उतरेगा। और एक और चीज, बड़े ही अंडररेटेड रहने वाले प्लेयरों से उनका बेस्ट निकलवाना इस बंदे को आता है। आईपीएल में जाके देख लो, इतने बड़े बड़े बॉलर, वो हर्षित राणा, वो वैभव अरोड़ा, वो यही वही लोग काम कर गए इसके लिए। तो भाई मेरे को ऐसा लगता है ये बहुत अच्छा डिसीजन है, तगड़ा डिसीजन है। अच्छा नुकसान क्या है, नुकसान बता देता हूं, फायदे और भी हैं बहुत ज्यादा, वो धीरे धीरे बात करते रहेंगे। नुकसान क्या है, देखो वो किसी की शर्म नहीं करता, और मैं इसको नुकसान नहीं समझता, मैं इसको, मैं इसको तो बहुत अच्छा इंसान मानता हूं। वो किसी की शर्म नहीं करता, उसने जो बोलना है मुंह पे बोल देना, चाहे सामने वाला जल के राख हो जाए। भाई वो बंदा ना, वो ना ब्रॉडकास्टरों को छोड़ता है, एक छक्के ने वर्ल्ड कप नहीं जिताया ये भी नहीं छोड़ता। 2011 में सचिन के लिए वर्ल्ड कप जीतेंगे, सचिन के लिए जीतेंगे, ये भाई आया कहता क्यों, क्यों सचिन के लिए जीतेंगे भाई, इंडिया, इंडिया के लिए जीतना मुझे वर्ल्ड कप। बहुत सही बोला भाई। इस बयान को ना, ये बयान देने वाला ही असली भाई साहब, मतलब बड़ा गट्स हो सकते हैं उसमें जो ऐसा बयान दे। मैंने उस टाइम देखा था भाई सारे सारे सचिन के लिए जीतना है वर्ल्ड कप, इकलौता gautam gambhir था जो ये कह रहा था सचिन नहीं भाई, हमें तो देश, मैं तो देश के लिए जीतना चाहता था। मैंने जो 97 रन बनाए मैंने सचिन के लिए, कह रहा मैं तो देश के लिए जीतने गया था वर्ल्ड कप। और इससे एक सवाल हुआ था आपकी अदालत में, कहता, अ, सचिन आउट हो गया, अ, वो उसका ये वर्डिंग थी, कहते सचिन आउट हो गए, अ, वीरा-, वीरेंद्र सहवाग आउट हो गया था, तो आपको लगा कि उम्मीद टूट गई थी? कह रहे सर मेरी नहीं टूटी थी। कहता जब तक मैं ग्राउंड पे था मेरी उम्मीद नहीं टूटी थी, और कैसे टूट सकती है? तो ये बहुत अच्छी बात है भाई इस बंदे की। तो मुंह पे बोलेगा जो भी बोलेगा, ये इसका, इसकी अच्छी चीज है। एक सबसे बड़ा नुकसान, हाँ या ना करके बोलना, ये चीज ना मेरे से ना कईयों ने पूछा था 2021 में, जब महेंद्र सिंह धोनी को एज मेंटोर लेके गए थे ना, और फिर बातें चलनी चालू हो गई थी कि महेंद्र सिंह धोनी आने वाले टाइम में ना इंडिया के कोच बनेंगे। तो मैंने उस टाइम पे एक बात बोली थी, वो भी आज भी सेम ही है वो स्टैंड मेरा। मैंने उस टाइम पे कहा था कि यार उस प्लेयर को ना कभी भी कोच नहीं बनना चाहिए तब तक जब तक कि उसके साथ में खेले हुए प्लेयर रिटायर नहीं हो जाते सारे। तो अभी इस टीम में ना कुछ प्लेयर हैं जो gautam gambhir के साथ खेले हुए हैं।